नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel हिमभूमि जॉब्स में। तो दोस्तों, आज जो आपके लिए सरकारी विभाग में हम भर्ती लेके आए हैं उसके बारे में आपको पूरी डिटेल में बताएंगे क्या रहेगा प्रोसेस। दो विभागों में ये भर्ती निकली है, तो अगर आपने अभी तक अपना चैनल हिमभूमि जॉब सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, पहली जो है वो आपकी CSkhpkv Palampur, जो कि आपको पता है चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय है, जो कि पालमपुर में स्थित है। तो इसमें प्रोजेक्ट एसोसिएट की जो है वो रिक्रूटमेंट निकली है, जिसमें एक पोस्ट है। पंद्रह हज़ार आपकी फिक्स्ड पर मंथ सैलरी रहेगी। आपकी एमएससी चाहिए फूड साइंस में and nutrition and food and nutrition में, और जो आपका प्रोजेक्ट रहेगा वो स्टेट गवर्नमेंट फंडेड प्रोजेक्ट रहेगा, और ड्यूरेशन जो रहेगी 21 मार्च 2023 तक रहेगी। एप्लीकेशन प्रोसेस फीस 450 रहेगी और रिजर्व कैटेगरीज के लिए एक सौ दस रुपये। तो जो आपका इंटरव्यू है वो 15 सितंबर 2022 11 बजे इंटरेक्ट होगा dean college of community science block में CSkhpkv Palampur में। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी अन्य क्वेरी है तो आप इनके दिए गए नंबर पे यहाँ पता कर सकते हैं, और इनकी यहाँ पे ईमेल भी दी गई है। तो अगली नोटिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं जो कि आपकी निकाली गई है health and family welfare department में। तो ये जो है वो है आपकी फार्मासिस्ट की पोस्टें जो कि एलोपैथी की हैं, प्योरली ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, और ये भरी जाएंगी आपकी बैच वाइज के आधार पे। तो इसमें बताया गया है कि जो date and time place of counselling वो आपको इंटीमेट कर दी जाएंगी कॉल लेटर के थ्रू, जो कि आपको आएगा director health service Himachal Pradesh के द्वारा। सैलरी की बात कर लेते हैं तो सतारह हज़ार आठ सौ बीस रुपये यहाँ सैलरी रहेगी आपकी, जो कि आपका रहेगा तीन हज़ार ग्रेड पे के अप्रॉक्सीमेटली, और कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पे है ये, तो आपको दो साल बाद रेगुलर कर दिया जाएगा। सताईस पोस्टें हैं टोटल इसमें, और इसमें बताया गया है कि क्वालिफिकेशन आपकी plus two in science from recognised board university, और इसके अलावा डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए आपका फार्मेसी में, और आप स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट की फार्मेसी काउंसिल में रजिस्टर होने चाहिए, और आप तभी अपॉइंटमेंट पा सकते हैं क्लास थ्री की पोस्ट के लिए। जैसे कि आपको पता है आपकी मैट्रिकुलेशन और प्लस टू हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल या बोर्ड से होनी चाहिए, और या तो आपके पास हिमाचली बोनाफाइड होना चाहिए। एज लिमिट आपको पता है अठारह से पैंतालीस साल रहती है हिमाचल में, और अन्य रिजर्व कैटेगरीज के लिए इसमें पाँच साल की रिलैक्सेशन दी जाती है। दोस्तों, ये थी आज की जॉब अपडेट्स। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ऐसी जॉब अपडेट्स के लिए अपने चैनल हिमभूमि जॉब को प्यार दें। धन्यवाद। जय हिंद।